हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आपका पुनः एक बार स्वागत है आपके अपने channel NL sir psychological hub में। मैं NL Sir आप लोगों को, आप लोगों के समक्ष पेडागोगी लेकर के उपस्थित हूँ। आज की क्लास में हम लोग देखेंगे कि बाल विकास, बाल विकास क्या होता है। बाल का मतलब क्या हुआ? बाल का मतलब बालक और विकास का मतलब विकास से है। यानी बालक का, बालक को अगर हम डिफाइन करें तो बालक का मतलब क्या हो गया कि जिसकी आयु 18 वर्ष से कम हो, यानी गर्भावस्था से लेकर के 18 वर्ष की आयु यानी किशोरावस्था तक के बच्चे को हम क्या कहेंगे? बालक कहेंगे। ठीक है, विकास, बाल विकास दो शब्दों से मिलकर के बना है, बाल और विकास। बाल तो समझ में आ गया, विकास का मतलब क्या है? विकास का मतलब है कि जन्म से लेकर के मृत्यु तक होने वाला होने वाला विभिन्न प्रकार का परिवर्तन, चाहे वो शारीरिक हो, चाहे वो मानसिक हो, आर्थिक हो या सामाजिक हो, नैतिक हो, किसी भी प्रकार का जो परिवर्तन होता है उस परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? विकास कहते हैं। ठीक है, बाल और विकास। इसके बाद एक चीज़ और हम लोगों को देखना है दोस्तों, बाल विकास हो गया और दूसरी चीज़ आपको बाल मनोविज्ञान, दोनों में अंतर समझना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, बाल मनोविज्ञान क्या होता है? बाल मनोविज्ञान, बाल मनोविज्ञान भी दो शब्दों से मिलकर के बना है, बाल और मनोविज्ञान। ठीक है, बाल का मतलब जिसकी आयु 18 वर्ष से कम है, और इसके बाद मनोविज्ञान का मतलब क्या हो गया? मनोविज्ञान का मतलब हो गया कि मन का विज्ञान। अगर हम स्टार्टिंग से देखें तो ये इसको इंग्लिश में हम साइकोलॉजी कहते हैं, और साइकोलॉजी जो है दो शब्दों से मिलकर के बना है, साइके प्लस लोगस। साइके का मतलब होता है आत्मा और लोगस का मतलब होता है विज्ञान। यानी मनोविज्ञान स्टार्टिंग में क्या था, सोलहवीं शताब्दी में आत्मा का विज्ञान था। इसके बाद उसको क्या कहा गया, सत्रहवीं शताब्दी में मन का विज्ञान। इसके बाद फिर उसको और आगे बढ़ाया तो कह दिया चेतना का विज्ञान है। फिर इसके बाद और आगे बढ़ा तो व्यवहार का विज्ञान हो गया। यानी मनोविज्ञान का जो विकास हुआ वो इसी क्रम में हुआ। पहले मन का मन का विज्ञान कहा गया, सॉरी आत्मा का विज्ञान, फिर मन का विज्ञान, फिर इसके बाद चेतना का, इसके बाद व्यवहार का विज्ञान। मनोविज्ञान जो है दर्शन शास्त्र विषय से निकला हुआ विषय है। मनोविज्ञान को एक वैज्ञानिक विषय की श्रेणी में रखा जाता है। तो दोस्तों क्वेश्चन आता है कि मनोविज्ञान किसका भाग था?
मनोविज्ञान की आ, का जन्म होने से पहले मनोविज्ञान किस सब्जेक्ट के अंतर्गत पढ़ा जाता था? तो पढ़ा जाता था किसके अंतर्गत? फिलॉसफी के अंतर्गत, यानी दर्शन शास्त्र के अंतर्गत। ठीक है दोस्तों, और इसमें बहुत ज़्यादा हम लोगों को नहीं ध्यान देना है, बस आप नोट्स पढ़ लेंगे, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आपको जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन कैसे आएंगे, उसका नेचर क्या होगा, उसी के बारे में हम आपसे डिस्कस कर लेंगे बस। और ज़्यादा आपसे इस लेक्चर में हम आपसे बात नहीं करेंगे। हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जल्द ही, जैसा कि हमने आप कल वाले हिंदी वाले वीडियो में भी बताया था कि हम जल्द ही एक ऐसा एप्लीकेशन लेकर के आने वाले हैं, जिस तरीके से ग्रेडअप और अनअकैडमी पर होता है, क्लासेस होती हैं, उसी तरीके से हम लोग भी क्लास को कंडक्ट कराएंगे और आप लोग जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित हो पाएंगे। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो, इन वीडियोस को शेयर करिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ें और लाभान्वित हो सकें और वो लोग भी मिनिमम अमाउंट दे करके पूरा पूरा पूरे सिलेबस को कवर करता हुआ नोट्स और टेस्ट वगैरह पा सकें। Thank you very much. आशा करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करते रहें और आगे बढ़ाते रहें। Thank you very much.